धनबाद जिले में हर दिन अपरादी अपराद को अंजाम देकर फरार हो जा रहे हैं अपरादियों के मनोबल को कम करने में पुलीस नाकाम है अपरादी दिन दहाडे लूट छिंताई की घटना को अंजाम देकर भाग निकल रहे वहीं पुलीस घटना के बाद जाज करने में व्यस्त हो जा रही कत्रास थाना चेतर के रानी बजार में एक महिला से सोने की चैन चीनतई की घटना घटी है बाइक सवार दो प्राधी दिन दहाडे महिला के गले से सोने के चैन को जपटा मार कर छीन कर भाग निकले गटना की है तस्वीर सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है कतरास के रहने वाले किसन चौधरी की पतनी के साथ छिनताई की घटना गटी है महिला सडक पर चल रही थी इस दोरान बाइक पर सवार दो युवक उनके गले से सोने की चेन छीन कर फरार हो गए चैन चीनने के दोरान वह दो टुकडों में बढ़ गया आधा हिस्सा अपरादियों के पास और आधा पेडित महिला के कपड़े में ही रह गया सिसी टीवी फुटेज में बाइक सवार अपरादी जान बूझ कर पहले किसी सामान को सडक में गिरा देता है उसके बाद रुक कर उस सामान को उठाने आता है इस दोरान एक महिला उसी सडक से घर की और आ रही होती है जिसे पहले से बाइक सवार अपरादी टार्गेट कर रखा था महिला के नजदीक आते ही दोनों बाइक सवार तेजी से महिला की बढ़कर गले से सोने की चीन चीन कर फरार हो जाते है जब तक महिला हल्ला करती तब तक बाइक सवार अपरादी मौके से रफुचक कर हो जाते कतरास के वैस्ततम बजार में इस तरह से दिंदहाडे चिमतई की घटना होने से पुलीस की लापरवाही सुरक्षा को लेकर साप पता चलता है